Hello friends, welcome back to Sonika kitchen. आज हम घर पर ही बनाएँगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल तंदूरी नान। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि कढ़ाई में तंदूरी नान कैसे बनाएँ और तवे पर तंदूरी नान कैसे बनाएँ। और लेकिन ये खाने में इतने टेस्टी होंगे तो आप इसकी रेसिपी फुल वॉच करना और प्लीज़ वीडियो देखने से पहले एक बार लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर देना। तो अब एक बॉल लेंगे, उसमें उतना दूध लेंगे जितने दूध से हम पूरा मैदा गूंद सकें और एक चम्मच इसमें चीनी डाल देंगे और एक चम्मच इसमें देसी घी डाल देंगे। देसी घी हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इससे जो हमारे नान एकदम सॉफ्ट भी बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। और ये मैंने चार बड़े चम्मच दही लिया है, उसे डाल देंगे। ये मैंने थोड़ा गर्म दूध में डाल दिया है, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखना, दूध जो है एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पर ही होना चाहिए, तभी आप घी, चीनी और दही डाल के मिक्स करें अच्छे से। तो इस बात का बस आप खास ध्यान रखना। अब इसे रख देंगे एक साइड पे दस मिनट के लिए। ये मैंने आधा किलो मैदा लिया है, दो बड़े चम्मच सूजी के लिए हैं। और ये मैंने वन टीस्पून नमक लिया है। नमक ज़रूर डालेंगे, नहीं तो नान का फ्लेवर है थोड़ा फीका फीका आता है, इसलिए नमक अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा डाल देंगे। थोड़ा सा मैदे को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, एक होल बनाएँगे और जो हमने दूध का बैटर बनाया था उसे डाल देंगे। अब ये देखिए, दूध को अच्छे से हम हम मैदे में गूंद लेंगे। जो हमने दूध का यानी बैटर बनाया था उसी से सारा मैदा गूंदेंगे। यदि वो कम पड़ जाए बैटर तो आप थोड़ा पानी भी मिला सकते हैं। मैदा आप जितनी देर पहले गूंद के रख देंगे उतने ही नान आपके बढ़िया और एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए, मैदा ना ज़्यादा गूंदने में टाइट होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। इस बात का आप खास ध्यान रखना। अब इसे बर्तन में डाल के ऊपर से ऑयल ज़रूर ग्रीस करेंगे। फिर इसके ऊपर एक कपड़ा जो है पानी से अच्छे से निचोड़ लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे, अच्छे से मैदे को कवर कर देंगे जिससे मैदा जो है हमारा सूखे नहीं। अब इसे दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। आप चाहें तो एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए भी रख सकते हैं। और अब जो है, अब ये कॉटन का कपड़ा हम हटा देंगे क्योंकि दो घंटे के लिए मैंने गूंद के रखा था और आप देख रहे होंगे मैदा कितना एकदम फूल गया है और कपड़े पर बिल्कुल भी मैदा चिपका नहीं है। और आप देख रहे होंगे इस बॉल में भी जो मैदा हमने गूंद के रखा था उसमें भी बिल्कुल नहीं चिपका। यानी यही मैदा गूंदने की एक अच्छी ट्रिक होती है। तो आपको दिख रहा होगा मैदा कितना बढ़िया गूंदा गया है। अब इसके हम पेड़े बना लेंगे। जब भी आपने नान खाने हो 10 से 15 मिनट पहले ही पेड़े बना के आप एक प्लेट में रख दें और उसके ऊपर मैदा स्प्रिंकल कर दें अच्छे से, जिससे पेड़े जो है थोड़े फूल जाएं। फिर इसके ऊपर एक कॉटन का कपड़े से ये ढक के हम 15 मिनट के लिए रख देंगे, यानी 10 से 15 मिनट के लिए। ये मैंने धनिया चॉप करके रखा है और ये मैंने थोड़ा गार्लिक चॉप करके रखा है और ये मैंने काले तिल लिए हैं। आप समझ गए होंगे ये तीनों चीज़ें मैंने किस लिए ली हैं। गार्लिक नान अगर आप बना रहे हैं तो गार्लिक ऐड कर सकते हैं, यदि विदाउट गार्लिक के खाना चाहते हैं तो आप बिना गार्लिक के भी नान को बना सकते हैं। तो ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं।
और आप देख रहे होंगे पेड़े भी थोड़े फूल जाते हैं तो इसके ऊपर धनिया, काले तिल और गार्लिक डाल देंगे थोड़ा सा और मैदा जो है फिर से थोड़ा डस्ट कर देंगे अच्छे से और इसको हल्के से प्रेस कर देंगे हाथों से, लेकिन हल्के हाथों से ही वेलन से वेलेंगे। इस बात का आप खास ध्यान रखना कि हल्के हाथों से ही हमें वेलन से वेलना है। आप चाहे गोल naan बनाएं, हम घर पर ही बना रहे हैं, किसी भी शेप में आप naan बना सकते हैं। तो ये थोड़ा सा इलास्टिक की तरह नीचे से खींच देंगे तो एकदम लंबे naan बनेंगे आपके होटल की तरह। ऐसे ही हम सारे पेड़े लेंगे, उस पर तीनों चीज़ें डस्ट कर देंगे अच्छे से, यानी धनिया, काले तिल और गार्लिक। और मैंने आपको पहले ही बता चुकी हूँ, यदि गार्लिक आपने नहीं डालना है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन वेलन से हल्के हल्के हाथों से ही आप बेलेंगे। और इसे भी आप देखिए लंबी शेप में बनाना चाहते हैं या गोल शेप में, ये आपके ऊपर ही डिपेंड करता है। तो ऐसे ही सारे naan हम तैयार कर लेंगे। आप देख रहे होंगे naan कितने शानदार लग रहे हैं, तो आपका मन भी कर रहा होगा खाने के लिए, जब देखने में इतने टेस्टी लग रहे हैं तो खाने में कितने स्वादिष्ट होंगे। तो naan बनाने के लिए मैंने भारी तले की कढ़ाई ली है। अब naan के दूसरी तरफ हम पानी लगा देंगे और बर्तन को पहले से ही गर्म होने रख देंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो इसे एक कॉटन के कपड़े के सहारे ही naan को कढ़ाई में डालेंगे। यदि आप हाथों से naan को कढ़ाई में डालेंगे तो गरम सेक लगेगा, इसलिए कपड़े के सहारे ही naan को डालिएगा। आप देख रहे होंगे naan नीचे से जब पकने लगते हैं, सिकने लगते हैं तो ऊपर से थोड़े-थोड़े फूल जाते हैं। अब कढ़ाई को हम पलट देंगे और हल्के से गोल-गोल घुमाते हुए naan को हम पकाएंगे। तो ये देख रहे होंगे कि naan जो है हमारे नीचे से पक गए हैं और अच्छे से। यदि आपको लगता है क्रिस्पी naan खाने हो तो आप उसे गैस पर भी कढ़ाई से निकाल के गैस पर दोबारा भी सेक सकते हैं, क्योंकि हम घर पे बना रहे हैं तो क्यों ना अच्छी तरह से पूरे naan सेकें। तो तवा भी हम पहले गर्म होने रख देंगे और ऐसी दूसरी तरफ naan पे पानी लगाएंगे और naan को डाल देंगे। लेकिन एक चीज़ का आप खास ध्यान रखिएगा कि तवे पर ज़रूर पहले पानी की छींटे ज़रूर दे लें और तवे को जब नीचे से naan पक जाएगा तो तवे को उल्टा करके आप naan को अच्छे से सेक लें। यदि आपको और भी क्रिस्पी naan खाना हो तो आप गैस पर भी इसे रख के सेक सकती हैं। और आप देख रहे होंगे कितने बढ़िया naan सिके हैं। दोस्तों सच में आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आई होगी। मैंने आपसे पहले भी कई रेसिपी शेयर करी हुई हैं शाही पनीर की naan की, आप उन्हें भी फुल वॉच कर सकते हैं। naan पे लगाएंगे बटर। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल का बटन ज़रूर प्रेस करना। यदि आप ऐसी ही टेस्टी रेसिपी के साथ एंजॉय करना चाहते हैं तो Sonika kitchen channel को ज़रूर फॉलो करते रहिए। Thanks for watching and take care. जय माता दी।